प्रगति और विकास का,
आस और विश्वास का,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण,
ये है कृषि दर्शन,
ये है कृषि दर्शन,
ये है कृषि दर्शन।
किसान साथियों, जैसा कि शुरुआत में हमने कहा था, आज के कार्यक्रम में हम बात करने जा रहे हैं मधुमक्खी पालन की राजस्थान में क्या संभावनाएं हैं, क्या परिदृश्य है और खास तौर पर मधुमक्खी पालन के लिए किस तरह के प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है, किन किन अहम बातों की जानकारी मधुमक्खी पालन के लिए जरूरी है, इस विषय पर आज विस्तार से बात करेंगे। और इस पर विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे बीच मौजूद हैं उमेश कुमार जी। आप वैज्ञानिक हैं कृषि विज्ञान केंद्र संगरिया में। सर, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और जो किसान साथी कार्यक्रम देख रहे हैं उनसे हम कहना चाहेंगे, अगर आप मधुमक्खी पालन करना चाहते हैं या फिर आप मधुमक्खी पालन कर रहे हैं तो कार्यक्रम से आप जुड़ सकते हैं फोन के जरिए। हमारे फोन नंबर हैं दो सात शून्य चार नौ नौ नौ, दूसरा हमारा फोन नंबर है दो सात शून्य चार शून्य नौ आठ और जयपुर का एसटीडी कोड है शून्य एक चार एक। तो सर, सबसे पहले तो हम यही जानना चाहेंगे कि राजस्थान में हमने सुना है कि भरतपुर में सरसों बहुत होती है तो वही इलाका मधुमक्खी के लिए ठीक है, या हनुमानगढ़ का एरिया है वहां पर मधुमक्खी पालन होता है। पूरे राजस्थान के परिदृश्य की अगर हम बात करें तो क्या हम स्थिति देखते हैं मधुपालन, मधुमक्खी पालन की राजस्थान में?
राजस्थान का मधुमक्खी पालन के साथ साथ सबसे बड़ा भौगोलिक प्रदेश होने के कारण से हमें बहुत ही अच्छी संभावनाएं हैं, क्योंकि आप सरसों के का क्षेत्रफल अगर देश में सबसे ज़्यादा है तो राजस्थान में है। इसके बाद में बाजरा भी सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में राजस्थान में उगाया जा रहा है। इसके अलावा वनस्पतियों में जो भी वनस्पति हमारे क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा होने के कारण से उससे मधुमक्खियों को कुछ ना कुछ मिलता है। दो तरह का भोजन लाती है मधुमक्खियाँ इन वनस्पतियों से, एक पराग लाती है, दूसरा आपका मकरंद लाती है जिसे नेक्टर बोलते हैं, जिससे शहद का निर्माण करती है। तो बहुत ही अच्छी संभावनाएं हैं मधुमक्खी पालन करने से।
अगर राजस्थान के संक्षेप में हम अगर राजस्थान के संदर्भ में बात करें तो कौन कौन से जिले हैं जहां के किसान साथी जो हैं वो मधुमक्खी पालन कर सकते हैं अगर कोई करना चाहते हैं?
राजस्थान के संदर्भ में हनुमानगढ़, गंगानगर, बीकानेर, झुंझुनू, चूरू, भरतपुर, अलवर, इसके अलावा कोटा, बूंदी, उदयपुर, राजसमंद, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, सभी क्षेत्रफल में इसको किया जा सकता है।
हम्म हम्म। मतलब खासतौर पर पानी की आवश्यकता होती है इसके लिए, पानी सिंचित क्षेत्र में ज्यादा।
हाँ, पानी के साथ साथ वनस्पति महत्वपूर्ण है।
जी जी
जिस क्षेत्र में वनस्पति सबसे अच्छी होगी वहाँ इसको भोजन पूरे साल भर मिलता रहे।
मिलता है, तो किसान साथी कर सकते हैं। अब बात करते हैं सर, मधुमक्खी पालन करना वैसे तो टेक्निकल है, क्योंकि तकनीक की जानकारी के बिना अगर करते हैं तो उसका लाभ नहीं ले सकते।
हाँ।
क्या मधुमक्खी पालन का उद्देश्य सिर्फ शहद का उत्पादन ही है या कुछ और भी है?
हमारे देश में अभी तक लोगों की यही धारणा है कि मधुमक्खी पालन करने से हमें केवल शहद मिलेगा, लेकिन आज के आधुनिक युग में हमें मधुमक्खी पालन से शहद के साथ साथ बहुत सारे उत्पाद मिलते हैं, जैसे पराग इकट्ठा करके, पोलन इकट्ठा करके प्रोटीन का सबसे बड़ा भंडार है ये।
हम्म। हम्म हम्म।
दूसरा इसके अलावा वैक्स है, रॉयल जेली है, प्रोपोलिस है, वेनम है, जिसके डंक को इकट्ठा करके भी आजकल दवाइयाँ बनाई जा रही हैं।
हम्म। हम्म। जी जी। तो तो जी जी।
तो सभी व्यवसाय में इसका बहुत ही बड़ी इंडस्ट्री के रूप में कार्य किया जा रहा है।
जी जी। आपने परागकण की बात की सर, मैं जानना चाहूंगी कि मधुमक्खी से शहद बनाने के बारे में तो हम सुन भी रहे हैं और किसान साथी कर भी रहे हैं, लेकिन नई नई जो जानकारी है वो हो सकता है किसानों के पास ना हो, तो ये क्या क्या चीजें होती हैं, किसान इसके बारे में जानना चाहेंगे जरूर।
पराग एक फ्लोरा से मिलने वाला दो तरह का भोजन बताया मधुमक्खियों का मैंने, जिसमें एक है पराग इकट्ठा करना, दूसरा है मकरंद इकट्ठा करना।
जी। हम्म।
मकरंद का मतलब है कि रस इकट्ठा करना फूलों से और उस रस के द्वारा शहद का निर्माण करना। प्रोटीन का हमें बाजार में कई बार हम मार्केट से खरीद के और जैसे कमज़ोर आदमियों के लिए भोजन के रूप में काम में लिया जाता है डाइट में, इसी प्रकार मधुमक्खियां भी इसको इकट्ठा करती हैं।
हम्म।
तो हम बॉक्स के आगे मधुमक्खी बॉक्स डिब्बे के आगे उसका पोलन ट्रैप लगा के उसको इकट्ठा करके मार्केट में बेच सकते हैं मधुमक्खी पालक भाई।
जी।
ये भी एक अच्छा व्यवसाय है।
ये भी बहुत अहम आप जानकारी दें।
हाँ,
दूसरा आपने कहा कि मधुमक्खी के डंक से भी लाभ लिया जा सकता है, तो ये क्या नई जानकारी, ये भी हम जानना चाहेंगे।
मधुमक्खी का डंक भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है।
जी।
हमें ये लगता है कि ये काटेगी तो हमारे को नुकसान होगा, लेकिन हमारी जो ग्रंथियां हैं उसको डेवलप करने के लिए साथ में पेन किलर के रूप में, जैसे बहुत सारे आजकल मनुष्य में गठिया की शिकायतें होती हैं, उसके इलाज के लिए इसके वेनम को, डंक को इकट्ठा करके और उसका इंजेक्शन वगैरह तैयार किया जाता है।
नुकसान होगा, तो इसके लिए तो प्रशिक्षण की आवश्यकता होगी। उमेश जी, मैं जानना चाहूंगी कि ये जो नई नई तकनीक आप बता रहे हैं और नए तरीके जो हैं लाभ लेने के मधुमक्खी पालन से, इसके लिए विशेष प्रशिक्षण की भी आवश्यकता होगी, क्योंकि तक, तकनीक ऐड हो गई, अब डिब्बों में बंद होकर मधुमक्खी का पालन किया जाता है, अलग अलग चीज के लिए अलग अलग इक्विपमेंट की भी जरूरत पड़ती है, तो प्रशिक्षण की क्या व्यवस्था है?
हम्म। हाँ। हम्म। इसके प्रशिक्षण के लिए हर कृषि विज्ञान केंद्रों पर इसके प्रशिक्षण करवाए जाते हैं, चार दिन से छः दिन के, दस दिन के, इस तरह के। इसके अलावा खादी ग्रामोद्योग आयोग के द्वारा भी प्रशिक्षण आयोजित किए जाते हैं।
हम्म।
और मैं किसान भाइयों को ये सलाह देना चाहूँगा, अगर मधुमक्खी पालन का कार्य करते हैं तो बिना प्रशिक्षण के आप कार्य करेंगे तो ज़्यादा ज्ञान भी अर्जित नहीं होगा और साथ में आप नुकसान भी उठा लेंगे। तो प्रशिक्षण लेके ही कार्य करें और इसके लिए हम आपके निकटतम कृषि विज्ञान केंद्र से संपर्क करके आप इसका प्रशिक्षण लेके कार्य आरंभ करें।
और और ये प्रशिक्षण निःशुल्क होता है सरकार द्वारा निःशुल्क?
ये प्रशिक्षण पूर्णतः निःशुल्क होता है। इसके लिए किसान साथियों को अपने निकटतम कृषि विज्ञान केंद्र में अपना नाम दर्ज कराना होता है। उसके बाद में वो जब भी प्रशिक्षण होगा कृषि वैज्ञानिक उनको फोन द्वारा सूचना देके और बुला के प्रशिक्षण दिया जाता है।
जी जी। उमेश कुमार जी, एक सवाल मेरे जहन में आ रहा है कि किसान साथी प्रशिक्षण भी ले लेंगे, लेकिन कौन किसान साथी हैं जो मधुमक्खी पालन कर सकते हैं? उनके पास जमीन कैसी होनी चाहिए, किस तरह की वनस्पति की वो खेती कर रहे हो, तो वो क्या जरूरी आवश्यकताएं हैं?
वन मधुमक्खी पालन एक ऐसा व्यवसाय है जिस किसान के पास जमीन नहीं है वो भी मधुमक्खी पालन कर सकता है, क्योंकि इसके लिए कोई भी जमीन की आवश्यकता नहीं होती। ये फ्लोरा से अपना भोजन इकट्ठा करती है और ये हमें दूसरे किसानों के खेतों से भी भोजन ला के देती है। तो इसके लिए हमें ज़मीन की कोई भी ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
इसके लिए केवल उसको ज्ञान होना जरूरी है, उसके बाद में वो कार्य कर सकता है। और ज्ञान के लिए कृषि विज्ञान केंद्र इस तरह के प्रशिक्षण आयोजित करता है। तो इसके लिए कृषि विज्ञान केंद्रों से या खादी ग्रामोद्योग आयोग या खादी ग्रामोद्योग बोर्ड से संपर्क करें, या उद्यान विभाग के द्वारा भी इस तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं जिसमें प्रशिक्षण दिया जाता है।
जी जी। प्रशिक्षण के साथ साथ आपने कई नई जो तकनीक बताई कि अलग अलग तरह के उत्पाद जो है वो मार्केट में आ सकते हैं मधुमक्खी पालन से, तो उनके लिए इक्विपमेंट की भी जरूरत पड़ती है, तो क्या ऐसी कोई योजनाएं हैं सरकार की जिनसे अनुदानित कुछ सब्सिडी मिलती हो इन पर?
हाँ, इस तरह की योजनाएं सरकार के द्वारा हनी मिशन के अंतर्गत और हर विभाग के द्वारा, जैसे उद्यान विभाग के द्वारा 50 बॉक्स तक मधुमक्खी पालकों को 40 परसेंट अनुदान पर उपलब्ध करवाए जाते हैं बॉक्स।
जी।
इसके अलावा खादी ग्रामोद्योग आयोग से और खादी ग्रामोद्योग बोर्ड से पीएमजीपी योजना, प्रधानमंत्री रोजगार गारंटी योजना है, उसमें भी वो पोर्टल पर रजिस्टर्ड करवाने के बाद में उनको भी 35 परसेंट तक अनुदान दिया जाता है।
जी दिया जाएगा। हम प्रजाति पर भी बात करेंगे, पहले किसान साथी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए, उनसे बात करते हैं। हेलो
हाँ जी।
हेलो,
हाँ जी बोलो मैडम बोलो।
हाँ जी नमस्कार, कौन बोल रहे हैं,
मैं कृष्णलाल शर्मा बोल रहा हूँ मैडम।
कहाँ से बोल रहे हैं किशन लाल जी?
तहसील अनूपगढ़ जिला श्री गंगानगर अपने मर्जी से मैडम।
श्री गंगानगर से बोल रहे हैं। जी जी पूछिए।
नमस्कार मैडम।
हाँ जी सवाल पूछिए अपना।
नमस्कार।
कृष्णलाल जी अपना सवाल पूछिए।
मेरा मैडम सवाल ये है कि जो आजकल ये सर्दी का मौसम है इसमें बर्फ जम रही है तो मधुमक्खियों का जो बचाव है वो किस तरह करना चाहिए?
जी बिल्कुल, बहुत ही अहम जानकारी लेना चाह रहे हैं, सर्दी से कैसे बचाएं मधुमक्खियों को।
हाँ, मौसम के अनुसार अब जो पाला जम रहा है उसमें मधुमक्खियों के लिए बहुत ही एक एडवर्स कंडीशन है, विपरीत परिस्थितियां हैं। इसमें मधुमक्खी पालक अपने बॉक्स को पूर्णतः ढक के रखें और ऊपर जूट के बोरी लगा के और उसके ऊपर अखबार लगा दें, जिससे उसका तापमान मेंटेन रहेगा और बॉक्स को कम से कम खोलने की कोशिश करें।
जी, बहुत ही अहम आपने जानकारी दी। सर, इसके अलावा जैसे मधुमक्खी पालन के लिए विशेष प्रजातियों की भी आवश्यकता होगी, तो कौन-कौन सी प्रजातियां हैं जिनका राजस्थान में पालन किया जा सकता है?
वैसे मधुमक्खी पालन की सैकड़ों प्रजातियां हैं, लेकिन जो पालने योग्य मधुमक्खी है वो एपिस मेलिफेरा, जिसे यूरोपियन मधुमक्खी, इटालियन मधुमक्खी के नाम से भी जाना जाता है, यही एक मधुमक्खी है जिसको हम कृत्रिम रूप से बॉक्स में पाल सकते हैं, या एपिस सेरेना इंडिका मधुमक्खी है, लेकिन इस मधुमक्खी से हमें शहद कम मात्रा में प्राप्त होता है और ये इसको बहुत ही कम मात्रा में पाला जाता है।
हम्म।
जो सबसे ज़्यादा आधुनिक रूप से पाले जाने वाली मधुमक्खी है वो एपिस मेलिफेरा मधुमक्खी है।
जी।
इसके अलावा दूसरी प्रजातियां भी हम जो जंगली प्रजातियां कह सकते हैं, जैसे एपिस डोरसेटा, जैसे पहाड़ी मधुमक्खी या डुमना मधुमक्खी जो स्वभाव में उग, उग्र होती है, गुस्सैल होती है, लेकिन जो एपिस मेलिफेरा प्रजाति है यही स्वभाव से शांत होती है और शहद की ज़्यादा मात्रा इकट्ठी करती है।
हम्म। जी, तो इन प्रजातियों को प्राप्त कहाँ से करें, कौन सा विभाग, मतलब विभाग से हम कैसे संपर्क कर सकते हैं किसान साथी? और
ये प्रजातियां जो पुराने बी कीपर हैं उनसे हम खरीद सकते हैं और कई बार जैसे हाँ पुराने मधुमक्खी पालकों से ले सकते हैं, या जैसे अनुदान के लिए हम आवेदन करते हैं उसके बाद में विभाग इनको किसान साथियों को उपलब्ध करवाते हैं।
जी, जो पुराने जो मधुमक्खी पालन कर रहे हैं जो किसान साथी। जी जी जी, मधुमक्खी पालन विभाग से इसके लिए पूरा सहयोग मिल सकता है, उद्यान विभाग से।
हाँ, उद्यान विभाग से या खादी ग्रामोद्योग बोर्ड या खादी ग्रामोद्योग आयोग से इनको अनुदान की व्यवस्था होगी, साथ में बॉक्स भी उपलब्ध करवाए जाते हैं।
हम्म। जी, एक बात आपने कही कि जो पुराने मधुमक्खी पालन जो कर रहे हैं उनसे बहुत मदद मिल सकती है, तो किस, क्या किसानों को आप ये सलाह देंगे कि जो पुराने जो मधुमक्खी पालन कर रहे हैं जो उनसे भी किसान संपर्क कर सकते हैं ताकि वो देख सकें कैसे वो खेती होती है?
हाँ। हाँ। हाँ, उनके साथ भी मैं कहना चाहूँगा कि अगर बी कीपर्स नए बनना चाह रहे हैं, मधुमक्खी पालक बनना चाह रहे हैं, तो वो पहले अपने पुराने साथियों से जो ऑलरेडी पहले से मधुमक्खी पालन का कार्य कर रहे हैं उनसे काफ़ी मात्रा में उनको प्रायोगिक ज्ञान होगा और उससे वो अपनी समस्याओं का समाधान भी कर सकते हैं।
जी बिल्कुल।
साथ में कृषि विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिकों से समय पर फोन पर भी सलाह ले सकते हैं इस बारे में।
जी जी, एक और किसान साथी हमारे साथ फोन लाइन पर है। हेलो, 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 किसान साथी नाम बताइए, कौन बोल रहे हैं?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
नाम बताइए अपना, कौन बोल रहे हैं?
मैं कृष्ण लाल बोल रहा हूँ जी, फकीर वाली गांव से।
अभी कृष्णलाल जी आपका दोबारा फोन आया, पहले आप ही ने फोन किया था जी, पूछें।
कृष्ण कृष्ण लाल बोल रहा हूँ जी, तहसील पदमपुर, गांव फकीरवाड़ी से।
दूसरे
जी जी, अपनी समस्या बताइए।
नहीं जी, मैंने नहीं किया, वो दूसरा किशन लाल था।
आप नाम, आप समस्या बताइए, अपना सवाल बताइए, क्या है आपका?
हाँ जी, मैं ये पूछ रहा था, अगर बैंक से अगर लोन, बैंक से लोन लेना हो।
जी।
हाँ पूछ रहा हूँ जी, बैंक से अगर लोन लेना हो तो कौन से बैंक में जाना पड़ेगा, क्या संपर्क करना पड़ेगा, कितना लोन मिलेगा?
जी जी जी। जो किसान साथी मधुमक्खी पालन करना चाहते हैं, क्या उन्हें बैंक से लोन मिल सकता है?
जी।
किसान साथी जानना चाहेंगे।
हाँ, इसके लिए जैसे किसान साथियों का किसान क्रेडिट कार्ड बना हुआ है, उससे भी मिल सकता है। दूसरी बैंक से डायरेक्ट भी आजकल बैंक अनुदान के साथ में इस लोन की प्रक्रिया भी करते हैं, तो उन पर भी अनुदान, हर बैंक के पास ये स्कीम है। इसमें बैंक से संपर्क करना पड़ेगा, जहां अपना अकाउंट है या खाता है उस बैंक में जाके संपर्क करें।
जी जी, बहुत ही अहम आपने जानकारी दी है। बैंक से संपर्क कर सकते हैं वो, और जिन किसानों के साथ पास किसान क्रेडिट कार्ड बना हुआ है उन वो तो जरूर संपर्क कर लें, उनको आसानी होगी बैंक लोन में।
हाँ,
सर एक और बात आती है कि एक तो प्रशिक्षण भी ले लिया, प्रजाति भी हो गई, अब वनस्पति कैसी होनी चाहिए, मतलब खेतों में फसल कैसी होनी चाहिए जहां पर मधुमक्खी पालन हो, कर सकते हैं किसान?
इसमें किसान साथियों को मैं सलाह देना चाहूँगा कि फसल अकेली हमारी जो अनाज अनाज वाली फसलें ही नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा खरपतवार से भी मधुमक्खियां अपना भोजन प्राप्त करती हैं, साथ में पेड़ पौधों से भी, वनस्पतियों से भी भोजन प्राप्त करती हैं, जैसे खेजड़ी है, कीकर है, शीशम है, सफ़ेदा है, इनसे भी अपना पराग और पोलन इकट्ठा करती हैं।
जी। बिल्कुल। जी।
इसके अलावा जो भी फसल है जिसमें फूल आता है और फल बनता है, उसी से हमें ये भोजन लाके देती हैं एक तरह से।
जी।
और अगर वनस्पति नहीं होगी तो मधुमक्खियां नहीं होंगी वहाँ।
बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत ही अहम आप बात कर रहे हैं। एक सर माइग्रेशन की भी समस्या होती है, कई बार माइग्रेशन की सही जानकारी नहीं होती या किस समय करें ये पता नहीं होता, और दूसरा माइग्रेशन के समय अगर रासायनिक दवाओं का छिड़काव अगर फसलों पर हुआ है तो वो कितना हानिकारक है, इन दोनों की हम जानकारी लेना चाहेंगे।
माइग्रेशन में मधुमक्खी पालन की एक बहुत ही ज़रूरी प्रक्रिया है।
जी।
अगर किसान साथी माइग्रेशन नहीं करेंगे मधुमक्खी पालक, तो उनका उत्पादन बहुत मात्रा में प्रभावित होगा, उनको कृत्रिम रूप से भोजन की व्यवस्था करनी पड़ेगी।
हम्म।
इससे अच्छा है कि वो दूसरी जगह माइग्रेशन करें। माइग्रेशन करने से पहले हमें उस क्षेत्र का भ्रमण करके हमें ये देखना चाहिए कि उस जहां हम मक्खियों को लेके जा रहे हैं वहां वनस्पति है कि नहीं है। दूसरा फ्लोरा जो फूल हैं वो कितने दिन तक उपलब्ध हो सकते हैं, ये भी हमें आइडिया लग जाता है पहले।
हम्म।
और साथ में माइग्रेशन हमेशा रात के समय में किया जाता है, तो रात शाम के समय हमें बॉक्स में भर के मक्खियों को और गाड़ियां भर के और सुबह तक उसको नियत स्थान तक पहुंचाना ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात आपने की कि कीटनाशक दवाओं का, रासायनिक दवाओं का, रासायनिक दवाओं का सबसे भयंकर प्रभाव पड़ता है मधुमक्खी पालकों पर।
जी।
इसके लिए किसान साथी जब भी किसी खेत में या किसी क्षेत्र में रासायनिक दवाओं का इस्तेमाल करते हैं तो उनको बी कीपर्स को पहले बता देना चाहिए, जिससे वो अपने बॉक्स में मक्खियों को फीडिंग वहीं करवा दे।
उस समय ना खोलें। जी।
और दूसरी बात, किसान साथी, बहुत सारे किसान साथियों को मैं ये सलाह भी देना चाहूँगा कि वो कभी भी माइग्रेशन करने के लिए या किसी के खेत में मक्खी रखते हैं तो ये न समझे कि मेरे खेत में फसल का नुकसान करेगी मक्खियाँ।
जी।
मधुमक्खियाँ कभी भी किसान के खेत में फसल का नुकसान नहीं करेगी, वो उसके उत्पादन को बढ़ाएगी। क्योंकि मधुमक्खियाँ नहीं हैं तो उसके खेत में उत्पादन काफ़ी मात्रा में प्रभावित होता है और इसके लिए वहाँ उनको चला के रखवाना चाहिए और उनकी सुरक्षा भी करनी चाहिए मधुमक्खी पालकों की।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत ही अहम बात कह रहे हैं। हम तो सहकारिता की बात करते हैं, सामाजिकता की बात करते हैं और अब किसानों के समूह बनाकर काम करने की बात करते हैं।
हाँ, हाँ। हम्म।
मधुमक्खी पालन से भी सामाजिकता हम सीखते हैं, तो ये तो मतलब, मतलब बढ़ाने वाली बात है कि वो सहयोग बढ़ाती है कृषि में।
मधुमक्खी एक बहुत ही सामाजिक जीव है, कीट है, जिससे हमने समाज के में रहना सीखा है, क्योंकि इसमें अपने कार्य के प्रति हर वर्ग जैसे एक कॉलोनी का निर्माण के रूप में रहते हैं और एक कॉलोनी में जैसे एक रानी होगी बॉक्स में, उसके अलावा सैकड़ों की संख्या में नर होंगे, हजारों की संख्या में श्रमिक या वर्कर होंगे, जिससे वो अपने काम का विभाजन इस तरह से करते हैं कि दूस, एक दूसरे के काम में दखल न कर सके।
जी। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
और इन्हीं से हमने समाज में रहना सीखा है, मनुष्य जाति ने।
सहयोग करते हैं एक दूसरे का।
हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही अहम आपने जानकारी दी। हम प्रकृति से कितना अहम काम है जो हम सीखते हैं।
हाँ।
दूसरा, प्रकृति के संतुलन में भी मधुमक्खी का बहुत बड़ा योगदान है। अगर मधुमक्खी पालन न किया जाए या मधुमक्खियां न हो तो क्या प्रकृति पर असर पड़ेगा, हमारी फसलों पर या हमारी जो भी व्यवस्था है प्राकृतिक उस पर कुछ असर?
मधुमक्खी पालन में का सबसे भयंकर प्रभाव पड़ेगा। अगर सृष्टि में मधुमक्खियां नहीं हो तो तीन साल में हम हमारा विश्व भूखा मर सकता है, क्योंकि पिचानवे परसेंट से ज़्यादा जो परपरागण है या पॉलिनेशन है, परागण की क्रिया है पेड़ पौधों में, वनस्पतियों में, वो केवल और केवल मधुमक्खियों के द्वारा होती है।
ओहो। हम्म। जी जी।
और चाहे हम कृत्रिम रूप से मधुमक्खी पालन करके या प्राकृतिक रूप से मधुमक्खी पालन करके हम हमारी वनस्पति को भी जिंदा रख पाते हैं।
जी जी सर, एक और बात अहम आती है जो मधुमक्खी पालन के विपणन की समस्या जो मधुमक्खी पालन कर रहे हैं उनको आ सकती है, तो विपणन में क्या अहम जानकारियां होनी चाहिए?
विपणन की समस्या के लिए मैं किसान साथियों को, बी कीपर्स को ये सलाह देना चाहूँगा, एक तो शहद की क्वालिटी अच्छी रखें, क्योंकि शहद जब हम कच्चा शहद निकालेंगे तो हमारे शहद में पानी की मात्रा ज़्यादा होगी। अगर 17 परसेंट से ज़्यादा पानी की मात्रा होगी तो वो शहद खराब होने के चांस रहते हैं। इसलिए पका हुआ शहद, जैसे विदेशों में सुपर लगा के शहद निकाल रहे हैं, उसी तरह से बॉक्स के ऊपर बॉक्स रख के जिसमें पका हुआ शहद हम निकालेंगे, केवल जब सील्ड शहद निकालेंगे, मतलब छत्ता बंद किया हुआ होगा, उससे शहद निकालेंगे तो वो शहद काफ़ी दिन तक खराब नहीं होगा और शहद की गुणवत्ता भी सही बनी रहेगी।
हम्म। जी। जी जी। तो मतलब गुणवत्ता का विशेष ध्यान रखना है अगर मुनाफा ज्यादा लेना है और अच्छी क्वालिटी का अगर शहद उत्पादन करना है।
हाँ, अच्छी क्वालिटी के लिए जरूरी।
जो किसान साथी मधुमक्खी पालन करना चाहते हैं उनको आप क्या सलाह देंगे, कहाँ संपर्क करें, क्या क्या जानकारियां उनके पास हो, संक्षेप में आपका संदेश लेंगे।
मैं जो युवा साथी हैं, जो जो खेती से जुड़ना चाहता हूँ, चाहते हैं, उनको मैं सलाह देना चाहूँगा कि वो इस तरह के प्रशिक्षण लेके, और क्योंकि इस हमारे सामने सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि जी ज़मीन कम है, खेती योग्य ज़मीन कम है, इसलिए काम खेती नहीं कर सकते।
जी। नहीं हो पाती।
लेकिन आज के दिन जो ये मधुमक्खी पालन है, ये एक ऐसे क्षेत्र में होता है जिस किसान के पास ज़मीन नहीं है वो भी खेती कर सकता है मधुमक्खी की।
जी।
तो इसके लिए मैं उन युवाओं को सलाह देना चाहूँगा कि वो इस व्यवसाय से जुड़ के अपने, दूसरी ये भी बताना चाहूँगा कि मधुमक्खी पालन का व्यवसाय एक ऐसा व्यवसाय है जो एक साल में अपनी लागत पूंजी को किसान को वापस कमा के देती है, क्योंकि एक बॉक्स से हमारा लगभग एक साल में 40 किलो शहद प्राप्त होता है, जो कि हमारी लागत को पूरा करता है।
जी।
तो इसलिए मैं युवाओं को, पढ़े लिखे युवाओं को जो माइग्रेशन में भी अच्छा काम कर सकते हैं, अच्छे अच्छे गुणवत्ता युक्त प्रोडक्ट भी बना सकते हैं।
जी, बहुत ही है। जी जी।
जैसे आजकल कोम्ब सदी शहद का टाइम है, तो उसमें सील्ड किया हुआ शहद डिब्बियों में आप हम देखते हैं कि बाजार में पैक किया हुआ शहद उपलब्ध है, जिससे हमें अच्छा मुनाफा भी मिलता है।
जी जी। उपलब्ध है, बिल्कुल। बहुत ही अहम जानकारी आपने दी।
हम्म, हाँ।
कहने का मतलब है युवा एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं अगर वो मधुमक्खी पालन करते हैं।
हाँ। हाँ, मधुमक्खी पालन एक अच्छा एंटरप्रेन्योर का काम कर सकता है।
जी, बहुत ही अपार संभावनाएं हैं राजस्थान में।
हाँ।
बहुत अहम जानकारियां आपने किसान साथियों के साथ साझा की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज के कार्यक्रम में जितनी भी जानकारियां दी गई हैं उनसे आपको एक तो सूचना मिल ही गई होगी कि मधुमक्खी पालन की अपार संभावनाएं हैं राजस्थान में। अगर आप भी मधुमक्खी पालन करना चाहते हैं तो कृषि विभाग से आप संपर्क कर सकते हैं, कृषि विज्ञान केंद्रों से संपर्क करके प्रशिक्षण लें और इस व्यवसाय को आप कर सकते हैं। आज का कार्यक्रम बस इतना ही। आपको कैसा लगा हमें लिख भेजिए चिट्ठी। हमारा पता है कार्यक्रम कृषि दर्शन, DD RAJASTHAN, दूरदर्शन केंद्र, झालाना डूंगरी, जयपुर। तो आज के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।